Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai with Guru Chela. So my dear BA Honours Political Science first semester students, कैसे हैं आप सब? I just hope कि आप सभी अच्छे होंगे एंड बेहतर तरीके से आप लोग अपनी जो स्टडीज़ हैं कंटिन्यू कर रहे होंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करने जा रहे हैं आप लोगों के generic elective paper Delhi through the ages the making of its early modern history के syllabus को एंड साथ ही आपको बताने का प्रयास करेंगे कि कौन सी एक बेहतर बुक है जिनके माध्यम से आप लोग जो हैं हर एक टॉपिक को, हर एक कंटेंट को बेहतर तरीके से कवर कर सकते हैं। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं क्या है syllabus, क्या है बेस्ट रीडिंग्स एंड क्या है Important Weblink. ये video BA honours political science, DU regular, DU SOL and NCWEB तीनों ही स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी यूजफुल, काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें कि आप लोगों को इस जेनरिक इलेक्टिव पेपर के अंदर किस टॉपिक के बारे में ज़्यादा पढ़ना है, तो जैसे कि आपको पता है इस जेनरिक इलेक्टिव पेपर का नाम है Delhi through the Ages. तो ओवरऑल आपको इसके अंदर Delhi सिटी को जो है एक्सप्लोर करना है, एक्सप्लोर करना है, जानना है कि Delhi की जो है अर्ली हिस्ट्री कैसी रही है एंड एटीन सेंचुरी में किस प्रकार Delhi जो है डेवलप हुआ है। सो, इसके अंदर आपको बेसिकली कवर करना है कि Delhi as we all know, जैसे कि हम जानते हैं कि is one of the longest serving capitals and perhaps one of the oldest inhabited cities in the world. आप देख सकते हैं महाभारत काल में जो है जो इंद्रप्रस्थ जगह है वो जो है कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है। आप लोग उसके अवशेष जो हैं आज के टाइम में देख सकते हैं। जो पुराना किला जो है सिचुएटेड वहाँ के एरिया को आप लोग जो हैं इंद्रप्रस्थ जो हैं कह सकते हैं, मान सकते हैं। While on the other side ऐसा माना जाता है कि आज का जो आधुनिक Delhi है, जो मॉडर्न Delhi है, बनने से पहले Delhi सात बार उजड़ी और बसी है, जिनके कुछ अवशेष जो हैं आज भी देखे जा सकते हैं। जैसे कि आप लाल कोट की बात करें, श्रीलंका जो सीरी का किला है उसकी बात करें, या फिर तुगलका की जो तुगलकाबाद है उसकी बात करें, तो ये सब जो हैं प्राचीन Delhi के जो हैं पार्ट हैं, अवशेष हैं, जो कि आप प्रेजेंट टाइम में भी देख सकते हैं। While on the other side अगर हम बात करें, देखिए सेवनटीन सेंचुरी में जो है मुगल एम्पायर्स आए, ठीक है, जहाँ पर शाहजहाँ का सबसे पहले अगर हम नाम लें तो उन्होंने जो है Delhi के अंदर जो है शाहजहानाबाद जो है बसाया। शाहजहाँ ने जो है लाल किला बनवाया। जो लाल किला वाला जो एरिया है, जो प्राचीन Delhi आप उसको कह सकते हैं, पुरानी Delhi जो है आप कह सकते हैं, वो एरिया जो है प्राचीन टाइम का ही है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स।
एंड जैसा कि हमने आपसे पहले भी कहा कि Delhi has a long history and has been a important political centre of Delhi of India as the capital of several empire. जितने भी एम्पायर्स आए सबने अपनी राजधानी जो है Delhi को एक बार ज़रूर बनाया ही है। लेकिन जब से भारत जो है इंडिपेंडेंट हुआ है, जब से इंडिपेंडेंस मिली है भारत को, तब से लेकर और प्रेजेंट टाइम तक जो कैपिटल रही है इंडिया की वो Delhi ही रही है। सो आइए आप लोगों को बताते हैं कि आपको इस पेपर के अंदर क्या-क्या टॉपिक्स कवर करने हैं। सो देखिए, यूनिट वन है ancient Delhi and adjoining sites. इसके अंदर आपको एंशिएंट Delhi के बारे में कवर करना है, प्राचीन Delhi के बारे में आप इस यूनिट वन के अंदर पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे। एंड जो उसके आसपास की जो साइट्स हैं उनके बारे में आपको इसके अंदर कवर करना है, जिसमें इंद्रप्रस्थ आपको कवर करना है, जिसमें हस्तिनापुर है, पानीपत है, तिलपात है, ये तीनों सिटीज़ जो है आपको कवर करने हैं। अब देखिए, महाभारत टाइम के दौरान जो है आप इंद्रप्रस्थ, हस्तिनापुर को बेहतर तरीके से आपने सुना भी होगा अगर आपने महाभारत एपिक जो है टीवी में अगर देखी है तो। While on the other side इसका जो सेकंड टॉपिक है वो है अशोकन एडिक्ट। Then उसके बाद है मेहरौली आयरन पिलर, जो कि आप प्रेजेंट टाइम में भी देख सकते हैं, लाल कोट। ये चार टॉपिक्स जो हैं आपको इसके अंदर कवर करने हैं। इसमें बेसिकली आपको एंशिएंट Delhi एंड जो एंड जो एडजॉइनिंग साइट्स हैं उनके बारे में आपको यहाँ पर जो नॉलेज है वो कवर करनी है, जो ज्ञान है वो आपको हासिल करना है। Then next है डियर स्टूडेंट्स आप लोगों की सेकंड यूनिट जो कि है from settlements to cityscape. Settlement से लेकर सिटीस्केप तक जो है आपको कवर करना है, जिसमें understanding the tenth and fourteenth centuries cities of Delhi. Delhi के जो दसवीं और चौदहवीं शताब्दी में जो शहर बसाए गए उनके बारे में आपको कवर करना है। एंड इसमें जो है केस स्टडी भी दी गई है, जिनमें से किसी दो पर आपको केस स्टडी भी, जिसमें टॉपिक्स गिवन है अनंगपुर फोर्ट, Delhi कुमा मस्जिद ए जामी, सीरी, ग्यासपुर, तुगलकाबाद, फिरोजाबाद। इनमें से किसी भी दो टॉपिक पर आपको केस स्टडी भी इसके अंदर कवर करनी है। Then dear students आप लोगों की इसके अंदर जो थर्ड यूनिट है वो है sixteen to seventeen century Delhi, जिसके अंदर आपको Humayun's garden tomb and morphology of Shahjahanabad आपको कवर करना है। Then इसके बाद है आप लोगों की यूनिट फोर एटीन सेंचुरी Delhi, जिसमें understanding political and social changes आपको कवर करनी है। सो डियर स्टूडेंट्स इसके अंदर आपको ओवरऑल फोर यूनिट्स को कवर करना है। चारों की चारों यूनिट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं from exam point of view. हर एक टॉपिक जो है बेहतर तरीके से आप जो है समझने का प्रयास करें, बेहतर तरीके से टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास करें। एंड ये आपका सिलेबस है। आइए आपको बताते हैं कि कौन-कौन सी बेस्ट रिकमेंडेशन है आप लोगों के लिए या फिर बेस्ट बुक हैं जिनके माध्यम से आप टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं।
सो, देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर कुछ एसेंशियल एंड रिकमेंडेड रीडिंग्स जो हैं दी गई हैं यूनिवर्सिटी ऑफ Delhi की तरफ से, आप इनको आप इनको जो है चेक कर सकते हैं, ठीक है। एंड कुछ लिंक जो हैं हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कराए हैं, आप उसको भी चेक आउट कर सकते हैं। सो, ये कुछ एसेंशियल रीडिंग्स हैं। देन आपको बताएंगे कि कौन-कौन सी बेस्ट बुक्स हैं जिनके माध्यम से आप जो है टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। सो नाउ डियर स्टूडेंट्स, ये हैं कुछ बेस्ट रिकमेंडेशन आप लोगों के लिए इस सब्जेक्ट को लेकर। आप इनमें से किसी भी बुक को जो है परचेज कर कर बेहतर तरीके से हर एक टॉपिक को कवर कर सकते हैं। सो, देखिए Delhi through the ages the making of its early modern history के लिए जो बेस्ट बुक है वो है ancient Delhi second edition by Upinder Singh. ये बुक जो है काफ़ी बेहतर बुक है। इस बुक के माध्यम से आप लगभग हर एक टॉपिक को बेहतर तरीके से कवर कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ये जो है easy to read and easy to understand है। देन इसके बाद है हिंदी माध्यम में दिल्ली प्राचीन इतिहास, जो कि उपिंदर सिंह के द्वारा लिखी गई है, काफ़ी अच्छी बुक है। देन उसके बाद जो है department of distance and continuing education university of Delhi की तरफ जो प्रोवाइड करा गया स्टडी मटेरियल है वो भी काफ़ी अच्छा है, वहाँ से भी आप जो है टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। देन यहाँ पर कुछ वेब लिंक्स दिए हैं हमने जो कि ई पुस्तक भंडार के हैं, वहाँ पर जाकर आप लोग जो है लगभग चार से पाँच टॉपिक्स को बेहतर तरीके से कवर कर सकते हैं। देन इसके बाद कुछ यहाँ पर हिस्ट्री का जो है Delhi through the ages the making of its early modern history का जेनरिक इलेक्टिव जो जेनरिक इलेक्टिव पेपर वन है उसके लिए यूनिवर्सिटी सीरीज़ यानी कि सतीश ब्रदर्स एंड सन्स के द्वारा एक अंडर ग्रेजुएट लेवल पर एक पेपर भी जो है वो पब्लिश करा गया है, तो इसकी भी हेल्प से आप जो आप लोग जो हैं इस सब्जेक्ट की बेहतर प्रिपरेशन जो है कर सकते हैं। सो ये कुछ बेहतर बुक्स हैं जिनके माध्यम से आप लोग जो है टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं। एक दो बुक की जो पीडीएफ है वो बहुत जल्द हम टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे, आप वहां से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। I just hope you understand each and everything well. अगर आपके कुछ भी क्वेरीज हैं, कुछ भी आपके क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग जो हैं कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, तो हम पूरा ट्राई करेंगे आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई करने का। अगर आपके कुछ भी सजेशंस हैं तो आप वाया हमारी मेल आईडी पर भी सेंड कर सकते हैं, हमें आप इंस्टाग्राम पेज पर फॉलो कर कर वहाँ पर भी सेंड कर सकते हैं। एंड आप लोग जो हैं टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ें, उसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। एंड डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ thank you for watching this video. अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर अपने फ्रेंड्स सर्कल में ज़रूर शेयर करें। सो इसी के साथ thank you for watching this video.